हर हर महादेव सभी मित्रों को welcome to electronic study YouTube channel. सभी को सुप्रभात। डेली करंट अफेयर्स की सीरीज़ में आज ये हमारी 28वें नंबर की वीडियो है और रोज़ की तरह ही आज भी हम सेशन के लास्ट में स्टैटिक जीके के कुछ वन लाइनर क्वेश्चंस को ऑब्जर्व करेंगे और जो हमने कल पढ़ा था करंट अफेयर्स उसका भी एक बार क्विक रिवीजन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये सेशन और देखते हैं पहला करंट अफेयर। वेस्ट इंडीज के विस्फोटक बल्लेबाज क्रिस गेल टी ट्वेंटी क्रिकेट में चौदह हज़ार रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं। तो क्रिस गेल का नाम आप ध्यान रखिएगा। अगला है यूपी जनसंख्या नियंत्रण स्थिरीकरण व कल्याण विधेयक 2021 का ड्राफ्ट तैयार हो चुका है और इस विधेयक में दो से अधिक बच्चे होने पर सरकारी नौकरी में आवेदन से लेकर स्थानीय निकायों में चुनाव लड़ने पर रोक लगाने का प्रस्ताव रखा गया है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को ऑब्जर्व करते हैं और यदि उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ पर जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। तो इसके नियंत्रण के लिए एक ड्राफ्ट तैयार किया गया है जिसमें ऐसा प्रस्ताव रखा गया है कि जिनके दो से अधिक बच्चे होंगे वो किसी भी सरकारी नौकरी में आवेदन नहीं कर सकेंगे और स्थानीय निकायों में चुनाव के लिए भी आवेदन नहीं कर पाएंगे। अगला है, हाल ही में असम सरकार द्वारा यह फैसला लिया गया है कि राज्य के जनजातीय और स्वदेशी समुदाय की संस्कृति व परंपरा की रक्षा के लिए एक नया विभाग स्थापित किया जाएगा। इसके तहत होगा क्या, तो इससे असम राज्य की स्वदेशी आबादी को उनकी परंपराओं को संरक्षित करने के साथ साथ आर्थिक सहायता भी प्रदान की जाएगी। अब यहाँ पर असम की बात हुई है तो इसके बारे में जान लेते हैं। मैंने आपको कुछ दिन पहले ही बताया था कि असम के मुख्यमंत्री द्वारा शिशु सेवा योजना शुरू की गई थी, जिसके तहत प्रत्येक शिशु को प्रति माह पैंतीस सौ रुपये की धनराशि प्रदान की जाएगी। यदि वर्तमान की बात की जाए तो वर्तमान में असम के मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा शर्मा और राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। और असम राज्य में ही कुछ दिन पहले कॉफ़ी परिवार से संबंधित एक नई प्रजाति जिसका नाम था एर्गोस्टेमा क्वारंटेना, ये भी खोजी गई थी। और असम के एक राष्ट्रीय उद्यान को वहाँ का छठवां राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था जिसका नाम था रायमोना। और इसी के साथ अब असम में सात नेशनल पार्क हो गए, जिनमें पहला है काजीरंगा, दूसरा है मानस, तीसरा है नामेरी, चौथा है ओरांग, पांचवा है डिब्रू साइखोवा, छठवां बना है रायमोना और सातवां है देहिंग पटकई। और अभी असम सरकार द्वारा ही हिमा दास को डीएसपी के पद पर भी नियुक्त किया गया था। यदि हिमा दास की बात की जाए तो इन्हें हम ढिंग एक्सप्रेस के नाम से भी जानते हैं। तो इतने तथ्य आप ध्यान रखिएगा। अगला है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का आयोजन हरियाणा में किया जाएगा। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन जो अभी टोक्यो ओलंपिक हो रहे हैं, इसके पश्चात पंचकुला के, माफ़ी चाहेंगे, पंचकुला हरियाणा में आयोजित किया जाएगा। अब यहाँ पर खेलो इंडिया यूथ गेम्स की बात हुई है तो जानते हैं इसका पहला संस्करण कहाँ हुआ था, तो यह नई दिल्ली में हुआ था वर्ष 2018 में। उसके बाद दूसरा पुणे महाराष्ट्र में हुआ था वर्ष 2019 में और तीसरा संस्करण गुवाहाटी में वर्ष 2020 में हुआ था और यह चौथा संस्करण होगा जो कि पंचकुला हरियाणा में आयोजित होगा। अगला है मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन विधवा सहायता योजना। तो यह योजना भी असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा के द्वारा शुरू की गई है। इसमें उन महिलाओं को 2.5 लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी जिनके पति की कोविड नाइन्टीन से मृत्यु हो गई है। अब यहाँ पर योजना की बात हुई है तो एक बार रिवीजन कर लेते हैं जो हमने इससे पूर्व में कुछ योजनाएं पढ़ी हैं। पहली हमने पढ़ी थी रायथू बंधु योजना, जो कि तेलंगाना सरकार के द्वारा शुरू की गई थी। इसमें किसानों को बीज, उर्वरक, कीटनाशक इत्यादि कृषि में लगने वाले खर्च के लिए आर्थिक सहायता प्रदान करने की योजना बनाई गई थी। तो ध्यान रखिएगा, रायथू बंधु योजना तेलंगाना सरकार की है। अगली हमने पढ़ी थी आशीर्वाद योजना, जो कि उड़ीसा सरकार के द्वारा शुरू की गई थी। इसमें माता-पिता को खोने वाले अनाथ बच्चों के लिए एक विशेष सहायता प्रदान करने हेतु इस योजना की शुरुआत की गई थी। उसके बाद हमने पढ़ी थी कृषि विविधीकरण योजना 2021, जिसकी शुरुआत गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी के द्वारा की गई थी। इसमें क्या था तो जनजाति में वन बंधु किसानों को लाभ पहुंचाने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई थी। अगला हमने पढ़ा था कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी दो महत्वाकांक्षी योजनाओं की शुरुआत की गई थी, जिसमें पहली थी मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना और दूसरी थी मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना। इसमें जो पहली योजना थी मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना, इसके तहत नया उद्योग लगाने के लिए अधिकतम 10 लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाएगी, ऐसा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा कहा गया था। उसके बाद महाराष्ट्र सरकार के द्वारा एक प्लाज्मा योजना की शुरुआत की गई थी। फिर हमने पढ़ा था कि पश्चिम बंगाल सरकार ने उच्च शिक्षा के इच्छुक छात्रों के लिए एक योजना की शुरुआत की गई थी, जिसका नाम था स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना। इसके तहत जो एक छात्र है वह क्रेडिट कार्ड की मदद से उच्च अध्ययन के लिए 10 लाख रुपए तक का सॉफ्ट लोन ले सकता है, ऐसा इस योजना के तहत प्रस्ताव रखा गया था।
इसके बाद हमने पढ़ा था साल्ट योजना के बारे में, जिसका पूर्ण रूप था सपोर्टिंग आंध्राज लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यह आंध्र प्रदेश के सरकारी स्कूलों में मूलभूत शिक्षा के सुधार हेतु एक योजना की शुरुआत थी, जिसका नाम साल्ट रखा गया था। तो यदि आपसे पूछा जाए साल्ट कार्यक्रम की शुरुआत किसके द्वारा हुई है, तो यह आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा की गई थी। और एक योजना शुरू की गई थी वाई एस आर बीमा योजना, इसको भी आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी के द्वारा शुरू किया गया था और इसके तहत मृतक के परिवार को सीधा बीमा राशि प्रदान करने का प्रस्ताव रखा गया था। यदि आंध्र प्रदेश की बात की जाए तो वर्तमान में यहाँ के मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी और राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरि हरिचंदन। विश्वभूषण के बारे में मैंने आपको एक तथ्य बताया था कि इन्हें अभी हाल ही में कलिंग रत्न पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया था। तो ये कुछ महत्वपूर्ण योजनाएं थी और मैंने इनको लिखा इसलिए नहीं है क्योंकि जितनी भी योजनाएं मैंने आपको ओरली बताई ये सब पहले की वीडियोस में आपको बता चुकी हूँ, इसलिए मैंने रिवीजन के तौर पर एक बार आपको बताया है। अगला है the Indian Council for Culture Relations यानी आई सी सी आर के द्वारा दिल्ली विश्वविद्यालय में एक बंगबंधु पीठ स्थापित की जाएगी और यह चेयर यानी पीठ बांग्लादेश के संस्थापक शेख मुजीबुर रहमान व बांग्लादेश के गठन के पचासवीं वर्षगांठ को समर्पित की जाएगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, शेख मुजीबुर रहमान जिनको हम बंगबंधु के नाम से जानते हैं, बंगबंधु का अर्थ होता है बंगाल का मित्र और ये बांग्लादेश के राष्ट्रपति थे। तो इन्हीं को एक सम्मान देने के लिए दिल्ली विश्वविद्यालय में बंगबंधु पीठ स्थापित की जाएगी। और यदि बात की जाए शेख मुजीबुर रहमान की, तो अभी इन्हें हाल ही में गांधी शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया था। हालांकि ये पुरस्कार 21 में ही दिया गया है। और इन्हीं के साथ साथ जो ओमान के दिवंगत सुल्तान थे काबूस बिन सईद अल सैद, इनको गांधी पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया था। तो 2019 और 2020 का जो गांधी शांति पुरस्कार था ये वर्ष 2021 में ही दिया गया है। तो इन दोनों के नाम आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर ओमान की बात हुई है तो मैंने आपको बताया था अभी कुछ दिन पहले ही उड़ीसा के बालासोर तट पर एक यास नाम का तूफान आया था। तो यदि आपसे पूछा जाए इस तूफान को नाम किसने दिया था, तो यास नाम ओमान के द्वारा ही दिया गया था। तो आज के इस करंट अफेयर्स की श्रृंखला में इतना ही। और आज हम पढ़ेंगे जो अपनी भारत सरकार है इसके द्वारा कुछ प्रमुख लक्ष्य रखे गए हैं, तो इनको एक बार देख लेते हैं। इसमें पहला है सभी के लिए आवास का लक्ष्य अगर आपसे पूछा जाए कब तक रखा गया है तो यह 2022 तक रखा गया है। अगला है किसानों की आय दुगना करने का लक्ष्य, यह भी 2022 है। फिर है देश को सिंगल यूज़ प्लास्टिक से मुक्त कराने का लक्ष्य, यह भी 2022 रखा गया है। सिंगल यूज प्लास्टिक से तात्पर्य है कि ऐसी प्लास्टिक जिनका एक बार उपयोग करने के बाद वो दोबारा अपघटित नहीं होती हैं और वो हमारे पर्यावरण को काफ़ी नुकसान पहुंचाती हैं, तो इससे मुक्त करने का लक्ष्य 2022 तक रखा गया है। अगला है हर परिवार को एलपीजी व बिजली कनेक्शन उपलब्ध कराने का लक्ष्य, यह भी 2022 है। फिर है हर घर नल से जल की आपूर्ति का लक्ष्य 2024 तक रखा गया है। और भारत को टीबी मुक्त देश बनाना है, इसका लक्ष्य 2025 तक है। और भारत को विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य 2025 है। फिर है कुल वाहन में 30% इलेक्ट्रॉनिक वाहन करने का लक्ष्य 2030 रखा गया है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण लक्ष्य थे, इनको आप नोट कर लीजिएगा। अब जो हमने एक बार कल करंट अफेयर पढ़ा था उसका रिवीजन कर लेते हैं। पहला है एस्ले बार्टी ने 10 जुलाई 2021 को महिला एकल फाइनल में विंबलडन टेनिस ग्रैंड स्लैम खिताब अपने नाम कर लिया है और इन्होंने ये खिताब कैरोलिना प्लिस्कोवा को हराकर जीता है, यानी कि उपविजेता रही हैं कैरोलिना प्लिस्कोवा। यदि पुरुष वर्ग की बात की जाए तो नोवाक जोकोविक जीते हैं और उपविजेता रहे हैं मेटियो बेरेटिनी जो कि इटली से संबंध रखते हैं। और यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि प्रतिवर्ष चार टेनिस ग्रैंड स्लैम होते हैं, जिसमें पहला होता है यानी साल की शुरुआत होती है ऑस्ट्रेलियन ओपन से, फिर दूसरे नंबर पर होता है फ्रेंच ओपन, तीसरे पे होता है विंबलडन ओपन और चौथे पर होता है यूएस ओपन। यानी कि ऑस्ट्रेलियन ओपन और फ्रेंच ओपन इससे पहले हो चुके थे। तो 2021 में जो ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता गया था तो पुरुष वर्ग में इसे नोवाक जोकोविक के द्वारा जीता गया था जो कि सर्बिया से हैं, और महिला वर्ग में नाओमी ओसाका जो कि सम्मान जापान से संबंध रखती हैं, इन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता था। फिर है फ्रेंच ओपन, इसको जीता था नोवाक जोकोविक ने पुरुष वर्ग में, और बारबोरा क्रेसिकोवा जो कि चेक गणराज्य की हैं महिला वर्ग में, इन्होंने जीत हासिल करी थी। तो यह तथ्य आप ध्यान रखिएगा। अगला हमने पढ़ा था उत्तराखंड के देहरादून जिले के देवबंद क्षेत्र में भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक गार्डन का उद्घाटन किया जा रहा है और इसमें क्रिप्टोग्राम की लगभग 50 विभिन्न प्रजातियां होंगी। मैंने आपको बताया था क्रिप्टोग्राम एक ऐसे प्राचीन पौधे होते हैं जो बीजों के माध्यम से नहीं फैलते हैं। उदाहरण के तौर पर आप इसमें शैवाल, कवक, फर्न, काई, लाइकेन आदि रख सकते हैं।
अगला था मलाला दिवस, जो कि हम 12 जुलाई को ऑब्जर्व करते हैं। और संयुक्त राष्ट्र ने यह घोषणा की थी कि मलाला यूसुफजई के जन्म दिवस यानी 12 जुलाई को हम मलाला दिवस के रूप में मनाएंगे, क्योंकि इन्होंने लड़कियों की शिक्षा के लिए काफ़ी आवाज़ उठाई थी, तो उनके इस अमूल्य योगदान को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र ने ऐसा फैसला किया था। और इनके द्वारा I am Malala और वी आर डिस्प्लेस्ड ये दो पुस्तकें भी लिखी गई थीं। और यदि बात की जाए कि नोबेल शांति पुरस्कार की, तो वर्ष 2014 में 17 वर्ष की उम्र में नोबेल शांति पुरस्कार पाने वाली यह सबसे कम उम्र प्राप्तकर्ता बन गई थीं। फिर हमने पढ़ा था केंद्रीय सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने भारत के पहले एलएनजी सुविधा संयंत्र का उद्घाटन नागपुर में किया है। अगला था हाल ही में हेनली पासपोर्ट इंडेक्स जारी हुआ है, जिसमें पहले स्थान पर जापान रहा था। यदि भारत की बात की जाए तो भारत इसमें 90 स्थान पर रहा था। अगला था गुजरात राज्य के जीआई प्रमाणित भालिया गेहूं को श्रीलंका व केन्या निर्यात किया जाएगा। हालांकि अर्थात भालिया गेहूं की जो पहली खेप होगी वो केन्या और श्रीलंका के लिए निर्यात की जाएगी। तो यदि आपसे पूछा जाए भालिया गेहूं कहाँ का जीआई टैग है, तो ये गुजरात राज्य का है। अब जो हमने कल स्टैटिक जीके पढ़ा था उसका एक बार रिवीजन कर लेते हैं। पहला है सांप्रदायिक पंचाट यानी कि कम्युनल अवार्ड की घोषणा रैमजे मैकडोनाल्ड के द्वारा की गई थी। अगला पढ़ा था हमने गांधी इरविन समझौता, जो कि 5 मार्च 1931 को हुआ था। अगला था भारत छोड़ो आंदोलन के समय महात्मा गांधी का साथ देने वाले अमेरिकी पत्रकार कौन थे, तो ये थे लुई फिशर। यदि भारत छोड़ो आंदोलन की बात की जाए तो इसका प्रस्ताव पारित हुआ था 8 अगस्त 1942 को और 9 अगस्त 1942 से इसकी शुरुआत हो गई थी। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस को देश नायक की उपाधि किसके द्वारा प्रदान की गई थी? तो इनको रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा देश नायक की उपाधि प्रदान की गई थी। और यहाँ पर रविंद्रनाथ की बात हुई है तो इनको साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था इनकी पुस्तक गीतांजलि के लिए। और इसी के साथ ये प्रथम एशियाई व्यक्ति बन गए थे जिनको साहित्य के लिए नोबेल प्राप्त हुआ था। तो आज के सेशन में इतना ही। आई होप आप सबको इस वीडियो में काफ़ी अच्छी जानकारी मिली हुई होगी। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।